हेलो एवरीवन, जैसा कि आप देख सकते हो हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को स्टार्ट कर रखे हैं और आज की इस क्लास में मैं आपको सिखाने वाला हूं यहाँ पे मर्ज टेक्स्ट इन सेंटर। आप देख सकते हो कि टेक्स्ट को कैसे हम लोग यहाँ पे मर्ज कर सकते हैं सेंटर में या फिर लेफ्ट में या फिर अनमर्ज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब ऑप्शंस कैसे आपके यहाँ पे काम करते हैं आज की इस क्लास में मैं यही बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने कुछ वर्ड यहाँ पे राइट किया है, जैसे कि hello friends, best knowledge. Okay, अब देखिएगा यहाँ पे देखो मैंने इस सेल के भीतर जो है यहाँ पे इस टेक्स्ट को राइट किया है, लेकिन यह टेक्स्ट दूसरे सेल में ओवरफ्लो हो रहा है और यहाँ पे भी बेस्ट नॉलेज जो लिखे हैं ये दूसरे सेल में ओवरफ्लो हो रहा है, मतलब कि ये एक सेल में यहाँ पे जो है ये एडजस्ट नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो अगर मैं चाहता हूँ यहाँ पे इन दोनों को मिलाकर पूरा एक सेल बना दूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे मर्ज करना पड़ेगा। ठीक है, तो मर्ज में कई टाइप के मर्ज होते हैं, आइए आपको बताते हैं। सबसे पहले देखो मर्ज ऑप्शन है कहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे होम टाइप के भीतर जब आप जाओगे तो आपको अलाइनमेंट के अंतर्गत मर्ज नाम का यहाँ पे कमांड मिल जाती है। देखिए आप ये कमांड है। अगर सपोज दैट मैं इसमें से इस टेक्स्ट को पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेलेक्ट कर लिया हूँ, देख सकते हो। ठीक है, और मुझे अभी मर्ज करना है, तो मर्ज कैसे करते हैं? मर्ज क्या होता है, जब दो सेल अलग-अलग होंगी तो आप उन्हें मर्ज कर सकते हो। अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक सेल को मर्ज करना है, तो मैं दोनों सेल को सेलेक्ट कर लिया हूँ और जस्ट मर्ज सेंटर पे क्लिक करूँगा, या फिर मैं सबसे पहले इसके भीतर क्लिक करता हूँ और देखो पहला ऑप्शन क्या दिया है, मर्ज, मर्ज क्या लिखा है, एंड सेंटर। तो मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिएगा जैसे ही क्लिक किया तो टेक्स्ट मर्ज हो गया और कहाँ चला गया, ये सेंटर में आ गया। देखिए पहले टेक्स्ट कहाँ पे था, लेफ्ट में था। मैं फिर से क्लिक करूँगा तो आप देखोगे कि रिजल्ट आपका पहले जैसा ही आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए अनमर्ज हो गया है, देखिए आपको ऐसे दिख रहा है। लेकिन अगर आपको मर्ज करना है तो दो या दो से अधिक सेलों का होना जरूरी है। दो या दो से अधिक सेल जब होंगे तभी आप इसे मर्ज कर सकते हैं। ठीक है, अभी तो आप देखो मैं इसे सेलेक्ट करके रखा हूँ, जस्ट मर्ज सेंटर पे क्लिक करूँगा, वैसे ही टेक्स्ट देख सकते हो मर्ज हो जाएगा और टेक्स्ट कहाँ चला गया, सेंटर में चला जाएगा। ओके, मैं दोबारा से इसे अगर अनमर्ज करना चाहूँगा तो अनमर्ज सेल पे क्लिक कर सकता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे अनमर्ज हो जाएगा। यहाँ पे अभी अनमर्ज हुआ, मैं इस पर क्लिक करूँगा यहाँ पे इन दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पे अभी, तो आप देखोगे कि यहाँ पे Merge Cell पे क्लिक करते ही ये मर्ज हो जाएगा ऐसे। ठीक है, सो देखा आपने कि कैसे आप यहाँ पे Merge Cell कर सकते हो। और अनमर्ज का क्या मतलब होता है, अनमर्ज का मतलब होता है कि अगर मर्ज है तो उसको हम क्या करेंगे, हटा देंगे। तो मैं मर्ज कर दे रहा हूँ, ऐसे मर्ज हो गया। और मुझे अनमर्ज करना है तो यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, देखो अनमर्ज हो जाएगा और टेक्स्ट आपका इधर साइड में चला जाएगा। ये देखिए जब इसको आप बढ़ाओगे ना तब जाके आपको उस सेल के भीतर आपको ऐसे दिख जाएगा। देखिए दिखा ना।
ओके, सो आई होप आप लोगों को मर्ज ऑप्शन समझ में आ गया होगा। अगला ऑप्शन आपको पढ़ाने वाला हूँ मैं यहाँ पे Wrap Text. क्या लिखा गया है? Wrap Text. ये क्या काम करता है ये देखिए। यहाँ पे Wrap Text के लिए मैंने देख सकते हो मैंने यहाँ पे या टेक्स्ट राइट किया और टेक्स्ट मैंने केवल एक ही सेल में लिखा है। देख सकते हो आप इसी सेल में मैंने क्या किया है, केवल राइट किया है किसको, यहाँ पे इस टेक्स्ट को, ठीक है। इसी टेक्स्ट इसी सेल के भीतर लिखा हूँ, लेकिन ये आगे तक गया है। देख सकते हो कुछ ऐसे यहाँ पे आगे तक चला गया है, ठीक है। तो अभी जो मैं कमांड आपको बताने वाला हूँ का नाम क्या है, Wrap Text. क्या करेगा ये Wrap Text? क्या करता है कि जो टेक्स्ट एक सिंगल लाइन में लिखा गया है, तो अगर यहाँ पे इस कॉलम की विड्थ जो है मान लीजिए इतना ही है, तो ये सारी लाइन सिमट कर इसी, इसी कॉलम के भीतर आ जाएंगी जब मैं Wrap Text पे क्लिक करूँगा तब, ठीक है। और अलग यहाँ पे लाइन बनेंगी, अलग-अलग लाइन बन जाएंगी, ठीक है। जहाँ से टेक्स्ट उसको मिलेगा वहाँ से अलग-अलग लाइन में क्रिएट हो जाएंगी अभी, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, मैं बस इसको सेलेक्ट करके रखूँगा और कहाँ पे क्लिक कर दूंगा, Wrap Text. Wrap Text क्या करेगा, उसे मल्टीपल लाइन में क्या करेगा, सेंड कर देगा। देख सकते हो लिखा भी है wrap extra long text into the multiple lines so you can see all of it, ठीक है। जैसे कि नीचे आप देख सकते हो इसने बताया है कि अगर आप बहुत ज़्यादा अगर लंबा टेक्स्ट राइट कर देते हो तो आपका Wrap Text क्या करता है, उसे कई लाइनों में क्या करता है, डिस्प्ले कर देता है। अब मैं क्लिक करता हूँ, ये देखो ध्यान से, जैसे मैंने क्लिक किया देखिएगा यहाँ पे रिजल्ट आपको मिल गया। ये देखिए आप, रिजल्ट मिला कि नहीं, अलग अलग लाइन में देख सकते हो इसको। यहाँ पे रो की हाइट बढ़ गई है और द क्यूब को अलग, brown fox jump over the lazy dog, देख सकते हो कि अलग अलग लाइन में आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया है। सो आई होप आपने देखा होगा कि Wrap Text का उपयोग, यानी कि इस Wrap Text का उपयोग आप क्यों करते हो, क्यों करते हो, मैंने क्या बताया अभी। मैं दोबारा से इस पर क्लिक कर दूंगा तो देख सकते हो एक लाइन में यहाँ पे हो जाएगा ऐसे। लेकिन अगर इसी टेक्स्ट को आप यहाँ पे मल्टीपल लाइन में करना चाहोगे तो किसका उपयोग करोगे, Wrap Text का। जस्ट क्लिक करोगे आप यहाँ पे तो ये Wrap Text में देख सकते हो कन्वर्ट हो जाता है। सो आई होप आप लोगों को Wrap Text और Merge and Center दोनों ही क्लियर हो चुका होगा। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video. See you in the next video.